हेलो दोस्तों, एलोवेरा के बारे में तो हम सभी जानते हैं कि यह किस प्रकार का पौधा है और यह कितना कॉमन प्लांट है, साथ ही यह कितना गुणकारी भी है। एलोवेरा को हम अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग नामों से जानते हैं। कहीं पर इसे ग्वारपाटा, घृत कुमारी, ग्वार गंदल के नाम से भी जाना जाता है। एलोवेरा के पत्तियों के बारे में तो हम सभी जानते हैं कि यह कितना गुणकारी है, पर उसके फूलों के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। इसके फूल आसानी से आते भी नहीं और काफ़ी लोग यह जानते भी नहीं कि एलोवेरा में फूल भी आते हैं। हमारे ये दो से ढाई साल के पौधे हैं और तब भी आप देख सकते हैं कि सभी में एलोवेरा के फूल नहीं आए हुए हैं, केवल कुछ ही पौधे हैं जिस पर फूल आए हुए हैं। और एलोवेरा के फूल किसी नए प्लांट में नहीं आते हैं, जो पुरान प्लांट हुए होते हैं उन्हीं में आते हैं। दोस्तों, एलोवेरा फूल बहुत ही गुणकारी होता है और बहुत ही कम लोग इसके बारे में जानते हैं कि यह कितना यूजफुल है हमारे लिए। एलोवेरा के पौधे काफ़ी बीमारियों को भी ठीक करते हैं। एलोवेरा मुंह के छालों को ठीक करने में, कब्ज की समस्याओं को दूर करने में भी लोग इसका उपयोग करते हैं और काफ़ी लोग इसका उपयोग कम वजन करने के लिए भी करते हैं। और स्किन में निखार, चेहरे को पिंपल दाग धब्बों से बचाने के लिए लोग इसके जेल का भी उपयोग अपने चेहरे पर लगाने के लिए करते हैं। बालों को झड़ने से रोकने के लिए भी लोग इसके जेल को अपने बाल में लगाते हैं, जिससे बाल हमारे मजबूत भी होते हैं। लोगों के घरों में पाए जाने का यह भी एक कारण बड़ा है कि लोग चेहरों को साफ करने तथा बालों को झड़ने से रोकने के लिए इसका उपयोग करते हैं। अब हम बात करते हैं एलोवेरा के फूल के बारे में। दोस्तों, एलोवेरा की खेती एक सजावटी पौधे के रूप में भी की जाती है और बदले में पत्तियों और फूलों का उपयोग सौंदर्य प्रसाधनों के रूप में किया जाता है तथा इसका उपयोग औषधीय पौधों के रूप में भी किया जाता है। कहीं कट जाने पर एलोवेरा के फूल के रस को निचोड़ कर लगा दें तो वह बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। बहुत कम लोग ही जानते हैं कि एलोवेरा के फूल से बीज भी प्राप्त किए जाते हैं और इससे नए पौधे भी तैयार किए जाते हैं। दोस्तों, इसके जो बीज होते हैं वो बहुत ही छोटे होते हैं और उसे प्राप्त करने के लिए हमें इस फूल के ऊपर से लेकर के नीचे तक एक पॉलीथीन को बांधना होगा, जिससे इसके जो छोटे-छोटे बीज होते हैं वो उस पॉलीथीन में ही गिरे और हमें प्राप्त भी हो जाएं। aloe vera ka phool एलोवेरा का एक निचोड़ है। जितनी गुणकारी एलोवेरा की पत्ती होती है उससे ज़्यादा गुणकारी उसके फूल होते हैं।
aloevera के फूल को निकाल करके इसका पेस्ट बना करके गरी के तेल में हल्के आंच पर अगर गर्म करके उसको छान करके उससे तेल निकाल लिया जाए तो इसके तेल का उपयोग हम जोड़ों के दर्द में मालिश के रूप में करते हैं। और यदि कहीं पर कटा भी है तो हम वहाँ पर भी इसके तेल को लगा करके उसे ठीक करते हैं। और साथ ही चेहरों के दाग धब्बे व मुहासों को दूर करने के लिए भी इसका उपयोग करते हैं। और अगर हम इसकी पुरानी पत्तियों को नहीं तोड़ते हैं तो आप देख सकते हैं कि इसी प्रकार से वो सूख करके ख़त्म हो जाते हैं और उसमें जल नहीं बचता है। इसीलिए हमें अपनी पुरानी पत्तियों को तोड़ते रहना चाहिए और जिससे हमारे ये जो नए पत्ते निकलते रहते हैं वो अच्छे से ग्रोथ करें। और एलोवेरा के पौधे को लगाना बहुत ही आसान होता है। अगर हम मार्केट से एक पौधा ले आएँ तो अपने घर पर हम कुछ दिनों में कई पौधे तैयार कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से इसकी जड़ों से नए नए पौधे निकलते हैं और इन्हीं पौधों को हम निकाल करके कहीं अगर अलग लगा देते हैं तो उससे कई नए पौधे तैयार हो जाएंगे। और इस प्रकार से हम अपने घर में नए नए पौधे तैयार कर सकते हैं और इसे उगाना बहुत ही आसान है, किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है और बहुत ही उपयोगकारी है। और इसका पौधा आप भी अपने घर में लगाएं और मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।